Welcome to genius ias. 5 minute knowledge series में आपका फिर से एक बार स्वागत है। ये जो सीरीज जो हमने constitution को जानने के लिए शुरू की है, इसमें पिछली video में हमने कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन Union Executive के बारे में देखी थी। Union Executive के बारे में कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन जहां पर मैंने बोला था कि ये Union Executive हमारे पार्ट 5 में एग्जिस्ट करता है constitution के। पार्ट 5 के अंदर Union Executive डील करता है article 52 से लेकर 78 तक। यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन लास्ट video में कुछ लोगों को रहा होगा। पार्ट फाइव, पार्ट 5 के ऊपर थोड़ा सा मैं यहाँ पर एक और चीज बताना चाहूंगा कि जो पार्ट 5 है ये पूरा पार्ट 5 यूनियन से डील करता है, सेंटर से डील करता है। पूरा पार्ट 5 हमारा constitution का यूनियन से, सेंटर से डील करता है। और इस यूनियन में हम बेसिकली तीन, तीन हिस्सों में डिवाइड करके इसको पढ़ेंगे। इस यूनियन को हम तीन हिस्सों में पढ़-, डिवाइड करके पढ़ेंगे। पहला तो हम पढ़ रहे हैं Union Executive, जो कि article 52 से लेकर 78 तक है। इसके बाद हम पढ़ेंगे पार्लियामेंट वाला हिस्सा, जहां पर हम पार्लियामेंट और उसकी फंक्शनिंग के बारे में देखेंगे, और उसके बाद यूनियन में ही हम सेंटर में ही सुप्रीम कोर्ट को पढ़ेंगे। तो 151 तक ये तीनों चीजें आ जाएंगी, executive, parliament plus supreme court. तो उसी के, उसी को मिला के जो पार्ट 5 टोटल हमारा बनता है वो हमारा बनता है article 52 से लेके article 151 तक। तो सिर्फ ये ना समझे कि पार्ट 5 हमारा यही खत्म हो गया। पार्ट 5 52 से लेके 78 में पार्ट 5 का Union Executive डील करता है, पूरा यूनियन नहीं है। पूरा यूनियन हमारा article 52 से लेके 151 में है। तो मुझे लगा कि पिछले video में हो सकता है इससे रिलेटेड कंफ्यूजन हो जाए, इसीलिए मैंने इसको यहाँ पे क्लैरिफाई करना ठीक समझा। अब हमने इसके बारे में कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन लास्ट video में देखी, आज हम उसी से आगे चलते हैं और आज हम इसके दो आर्टिकल्स को हम पढ़ते हैं। article 52 को हम पढ़ेंगे और article 53 को हम पढ़ेंगे। इन दो आर्टिकल्स को पढ़ने की कोशिश करते हैं। क्या कहते हैं आर्टिकल? सबसे पहले article 52। article 52 में सिर्फ और सिर्फ ये कुछ वर्ड लिखे हुए हैं, एक लाइन लिखी हुई है कि there shall be a president of India. अब ध्यान रखना, यहां पर हम थोड़ा सा ग्रामर को भी देख लें। जब हम constitution को पढ़ रहे हैं तो आपको ध्यान, आपने ध्यान दिया होगा कि कई जगह पे शैल लिखा हुआ है।
इसका मतलब क्या है? जहां पे भी ये शेल वर्ड का यूज हो रखा है वो कहीं ना कहीं बता रहा है कि ये चीज फॉलो करना मैंडेटरी है। हमने ग्रामर में भी पढ़ा होगा, अदरवाइज विल लिखते हैं यहां पर, मैंडेटरी नहीं होता तो। तो ये चीज फॉलो करना मैंडेटरी है कि there shall be a president of India. इसका मतलब है कि प्रेसिडेंट होना ही चाहिए, बिना प्रेसिडेंट के फंक्शन नहीं चल सकता, बिना प्रेसिडेंट के कोई फंक्शन नहीं हो सकता। तो प्रेसिडेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रेसिडेंट होना ही चाहिए। अगर बाय चांस प्रेसिडेंट एब्सेंट है तो उसकी जगह पे किसी को बैठाना चाहिए, लेकिन प्रेसिडेंट होना बहुत जरूरी है, क्योंकि article 52 में constitution ने साफ कर दिया है कि there shall be a president of India, full stop, कोई कंडीशन नहीं है कि ये तो होना ही चाहिए कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया बहुत मैंडेटरी है कंट्री में, तो इसीलिए ये पोस्ट परमानेंट होनी चाहिए। और इसीलिए यहां पर जब भी प्रेसिडेंट नहीं होता है तो उस केस में किसको बना दिया जाता है? उस केस में vice president as a president काम करता है। और बाई चांस वाइस प्रेसिडेंट भी ना हो, प्रेसिडेंट भी नहीं है, वाइस प्रेसिडेंट भी नहीं है उस टाइम पे, तब भी हमारे पास वो सीट खाली ना रहे, उसका भी प्रोविजन किया गया है। अगर प्रेसिडेंट नहीं है तो वाइस प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट भी नहीं है तो सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस होंगे वो, सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस होंगे वो प्रेसिडेंट की तरह काम करेंगे उस टाइम तक के लिए जब तक कि परमानेंट प्रेसिडेंट नहीं आ जाता, यानी ये पोस्ट खाली नहीं हो रह सकती। अगर मान लो प्रेसिडेंट भी नहीं है, वाइस प्रेसिडेंट भी नहीं है, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस भी नहीं है, तब क्या होगा? तब भी खाली नहीं रह सकती। तब उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के नेक्स्ट जो भी सीनियर मोस्ट जज होंगे, सुप्रीम कोर्ट के जो भी नेक्स्ट सीनियर मोस्ट जज होंगे वो बनेंगे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। अब ऐसा तो है नहीं कि सारे के सारे जजेस छुट्टी पर चले जाएंगे, टोटल 33 प्लस 1, सबके सब तो नहीं जा सकते, तो इसीलिए ये पोस्ट परमानेंट है। ये चीज ध्यान रखना, इस वर्ड का बड़ा इंपॉर्टेंस है यहाँ पर, ठीक है। तो ये हमारा article 52 कहता है कि there shall be a president of India, president होना चाहिए, और 52 के कारण ही प्रेसिडेंट की पोस्ट है। अब अगला देखते हैं article 53। 53 डील करता है एग्जीक्यूटिव पावर ऑफ यूनियन, ठीक है। मैंने एग्जीक्यूटिव नहीं बोला, executive power of union, union की एग्जीक्यूटिव पावर के बारे में बताता है। अब यूनियन की एग्जीक्यूटिव पावर प्रेसिडेंट के साथ क्यों रखी गई? क्योंकि यूनियन की सारी एग्जीक्यूटिव पावर वो सब प्रेसिडेंट के अंदर होती है। तो इस उसमें लिखा गया है कि executive power of the union shall be vested in the president.
ये जो एग्जीक्यूटिव पावर है ये सारी पावर किसके पास होगी? प्रेसिडेंट के पास होगी। तो प्रेसिडेंट एग्जीक्यूटिव हेड होता है हमारे स्टेट का, यूनियन का, इसीलिए इसको एग्जीक्यूटिव हेड बोला जाता है। Executive head of the state. State यहाँ पे मैं नेशन की बात कर रहा हूँ, कंट्री की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये एग्जीक्यूटिव हेड होता है प्रेसिडेंट हमारा। Article 53 बोलता है कि जितनी भी एग्जीक्यूटिव पावर है यूनियन की वो सब प्रेसिडेंट में होनी चाहिए। अब उसके बाद इसको थोड़ा सा और क्लैरिफाई किया है कि ये जो एग्जीक्यूटिव पावर है, this power shall be exercised by him either directly और through officer subordinate to him. या तो वो इसको खुद आ, इस पावर को यूज करे या फिर अपने किसी सबॉर्डिनेट के द्वारा इस पावर को यूज करे। इसके बाद एक लाइन और लिखी हुई है, एक एक सेंटेंस और लिखा हुआ है, उसका बड़ा इंपॉर्टेंस है। In accordance with the constitution, in accordance with the constitution. अब ये जो पावर है ना, एग्जीक्यूटिव पावर प्रेसिडेंट में होनी चाहिए, जिसको वो यूज कर सकता है या तो खुद या फिर अपने किसी सबॉर्डिनेट के द्वारा। लेकिन ये जो पावर का यूज है, ऐसा नहीं कि अनलिमिटेड पावर है, ये पावर उसे in accordance with constitution use करनी पड़ेगी। और इन अकॉर्डेंस विद कॉन्स्टिट्यूशन की जब हम बात करेंगे तो कहीं ना कहीं जब हम Article 74 पढ़ेंगे तो इसको उससे रिलेट करने की कोशिश करूंगा, इसको उससे रिलेट करने की कोशिश करूंगा कि ये जो सबॉर्डिनेट लिखा हुआ है जिसके थ्रू ये पावर एक्सरसाइज करता है, सबॉर्डिनेट कौन है? ये है council of ministers. Prime minister और उसकी council, prime minister plus council of minister मिलके ये पावर को एक्सरसाइज करते हैं प्रेसिडेंट के नाम, तो वो होते हैं एग्जीक्यूटिव्स। और ये हमारा Article 74 बताता है, ठीक है, वहां पर लिखा हुआ है कि ये चीज, ठीक है। तो इसीलिए ये बहुत सारी चीजें कनेक्टेड हैं, लेकिन हम एक एक Article को समझेंगे। यहां तक आपको समझ में आई होगी बात। इसी में एक और चीज बात बोल रही है, ये जब एग्जीक्यूटिव पावर की बात बोल रहा है तो एग्जीक्यूटिव पावर में प्रेसिडेंट के पास एक पावर और है कि उसको supreme commander of the defence forces बोला जाता है, आर्म्ड फोर्सेस बोला जाता है। क्यों? क्योंकि Article 53 में यह बात लिखी हुई है कि supreme command of the defence forces shall be vested in the president, वो भी यहीं पे लिखी हुई है। तो इसी के नाते जो हमारा प्रेसिडेंट है वो सुप्रीम कमांडर हो जाता है डिफेंस फोर्सेस का। ये हमने Article 52 और 53 समझे और इनके बड़े अच्छे से इनको डिटेल में समझने की कोशिश की। आशा कर रहा हूँ कि ये चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। और फिर भी आपके कोई भी डाउट, कोई भी सजेशन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं और हम अपने सीरीज़ को ऐसे ही कंटिन्यू रखेंगे। आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye. Like share subscribe करना ना भूलें।